दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननेता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं अंग्रे जी के बहुत सारे शब्द धोखा देने वाले हैं अंग्रे जी भाषा भी धोखा देने वाली भाषा है जिसमें से आप बहुत सारे अर्थ समझ नहीं सकते दुनिया वे ये अकेली भाषा है अंग्रे जी जो सबसे ज़्यादा धोखा देती है बहुत सारे उधारन मैं उसके दे सकता हूँ मैं अगर अंग्रेजी में कहूँ कि ये व्यक्ति Sun in law है तो क्या आरथ निकालेंगा मैं कहूँ कि कोई व्यक्ति आपका या मेरा Sun in law है Sun in law क्या मतलब है इसका या तो जीजा होगा या तो साला होगा यही अरथ है ना लेकिन अंग्रेजी में दोनों है जीजा भी है साला भी है मैं अगर हिंदी में या मराठी में कहूँ कि ये जीजा है तो एक मिनट में आपको समझ में आएगा ये बहन का पती है अगर मैं ये कहूँ कि ये साला है एक मिनिट में समझ में आएगा बेहन का भाई है Son in law जी जाभी होगा, साला भी होगा समझ में नहीं आएगा, ये है क्या अंग्रेजी वाशा है, ऐसी दोखा देने हो लिबाशा है अगर किसी को ये कहें कि ये Father in law है ये नहीं समझ में आएगा, कौन सा है इधर वाला है कि इधर वाला है लड़की वाला है कि लड़के वाला है है father in law फिर ये कहा जाए mother in law है नहीं समझ पाएंगे आप लड़की वाली है कि लड़के वाली है तो दोनों ही हो सकते है sister in law बिलकुल नहीं पता कर पाएंगे कि आप ये है कौन सा रिष्टा sister-in-law ऐसे अंग्रेजी में हजारों शब्द है और ये शब्द अंग्रेजी में है उन विद्वान लोगों के द्वारा बनाएगे जो अंग्रेजी के बड़े महान विद्वान माने जाते है भाशा ही पूरी दोखा देने वाले समझी नहीं सकते अगर मैं आप से ये बोलू sun अब पता नहीं कौन सा sun sun भी हो सकता है son भी हो सकता है sun सूरज है son बेटा है दोनों में जमीन आसमान का अंतर है pronunciation एक ही है sun समझी नहीं सकते है लोगों को दोस्तों का ऐसा लग रहा है आप लोग राजिवादी है तो चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लेजेगा यदि वीडियो राजिवाई का अच्छा लगा तो उसे वीडियो को लाइक कर दीजेगा